शुरू करते हैं दोस्त अब कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री शुरू करने से पहले सबसे पहले समझना पड़ेगा कि भाई कोऑर्डिनेट्स क्या होते। तो समझे बच्चा बाड़ी कि अपन किसी भी ऑब्जेक्ट की प्रिसाइज लोकेशन, किसी भी चीज की लोकेशन को डिफाइन करने के लिए कुछ सेट ऑफ एक्सिस का ध्यान रखते हैं। एक्स वाई जेड। अगर अपन तीन डायमेंशनल एक्सिस अगर मैं डिफाइन कर दूं, ठीक है, थ्री डायमेंशन या थ्री डायरेक्शन, यूनिक डायरेक्शन बता दूं जो आपस में म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, तीनों का क्या होना चाहिए, आपस में परपेंडिकुलर होना चाहिए। और एक ओरिजिन बता दूं कि भाई नाप कहां से रहा हूं, ओरिजिन को मेंशन करना, ओरिजिन को बताना जीरो कॉमा जीरो, ठीक है ठीक है, ओरिजिन मेंशन कर दूं कि भाई ये सेंटर है, ये ओरिजिन है, यहां से मैं नापना शुरू कर रहा हूं। तो मैं किसी भी ऑब्जेक्ट की प्रिसाइज लोकेशन लिख सकता हूं या दुनिया को बता सकता हूं ताकि कोई भी लोकेट कर सके। अगर मैंने कोई कोऑर्डिनेट्स लिख दिए, मान लो यहां पे मैंने इसके कोऑर्डिनेट लिख दिए five comma two comma six, तो इससे कोई भी पता कर लेगा कि ये जो कोऑर्डिनेट है ये है x, फिर ये लिखा है y और फिर ये लिखा है z। मतलब आप पहले x में कितना जाए, पांच जाए, आप x में आगे कितना जाए बच्चा पार्टी, x में आगे कितना जाए, आप x में पहले पांच चले, फिर ऊपर y axis के अलोंग कितना डिस्प्लेस किए, टू डिस्प्लेस किए, फिर z क्या है, प्लेन ऑफ बोर्ड के बाहर, बाहर की तरफ की एक्सिस, जैसे z axis बनाई ऐसे, इसका मतलब क्या है, बाहर। जैसे x x, अगर y axis ये ऊपर की तरफ है, x axis इधर ऐसे ही है, ठीक है, जैसे ये x axis है और ये y axis, तो x axis इधर है, y axis इधर है, तो z axis क्या है, बिल्कुल बाहर आपकी तरफ ऐसे, ये रही आपकी z axis. तो पांच x की तरफ गए, फिर y axis के अलोंग दो चलो, फिर z axis के अलोंग छह चलो बाहर की तरफ, तो तुम्हारा ये जो भी पॉइंट जिसकी भी लोकेशन मेंशन कर रहे हो आप उस पर पहुंच जाओगे। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का यूज किया भी जाता है किसी की किसी भी पार्टिकल की लोकेशन को फाइंड करने के लिए, किसी की पार्टिक किसी भी पार्टिकल की लोकेशन को फाइंड करने के लिए कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का यूज किया जाता है। कोऑर्डिनेट्स किस फॉर्मेट में लिखते हैं? X comma y comma z वाले फॉर्मेट में लिखे जाते हैं। कोऑर्डिनेट्स कैसे लिखे जाते हैं? X comma y comma z। पहला कोऑर्डिनेट क्या बताता है? जैसे यहां पे मैंने लिखा था फाइव, तो पहला जो भी लिखा होगा वो हमेशा एक्स एक्सिस के कोऑर्डिनेट को रिप्रेजेंट करता है। दूसरा जो होता है वो हमेशा क्या रिप्रेजेंट करता है? वाई एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है, तो टू, और कॉमा क्या लिखा था? सिक्स। तो फर्स्ट कोऑर्डिनेट एक्स एक्सिस के अलोंग डिस्प्लेसमेंट को रिप्रेजेंट करता है या एक्स एक्सिस के कोऑर्डिनेट को रिप्रेजेंट करता है। सेकंड वाई एक्सिस के कोऑर्डिनेट को बता रिप्रेजेंट करता है और थर्ड जेड एक्सिस को। ठीक है, यहां तक कंफर्टेबल है, क्लियर है? रेडी बैठाइए, पक्का बैठाइए, ठट्ठा बैठाइए, ठाड़े बैठाइए, कंफर्टेबल है। अब कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में क्या होता है, एक साइन कन्वेंशन भी फॉलो किया जाता है। एक जो सिस्टमेटिक साइन कन्वेंशन है, एक्स एक्सिस, अगर ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है तो मैं इधर बना दूंगा तो ये नेगेटिव एक्स एक्सिस हो जाएगा। ये पॉजिटिव वाई एक्सिस है ऊपर की तरफ तो ये नीचे बना दूंगा तो ये नेगेटिव वाई एक्सिस हो जाएगा। ये जेड एक्सिस बाहर के लिए पॉजिटिव है तो अंदर के लिए क्या हो जाएगा, नेगेटिव जेड एक्सिस हो जाएगा। ठीक है, तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में एक साइन कन्वेंशन भी फॉलो किया जाता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ बातें और बताता हूं मैं आप लोगों को कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के बारे में। जैसे कि मान लीजिए मैंने बोल दिया कि कोई कोऑर्डिनेट है फाइव कॉमा माइनस थ्री, ठीक है, मान लीजिए सिर्फ दो ही कोऑर्डिनेट मेंशन किए, जनरली आपको मैक्सिमम समय में दो ही कोऑर्डिनेट्स मिलेंगे। तो अब समझना बच्चा पार्टी, अगर मैं इसे कोऑर्डिनेट सिस्टम में प्लॉट करता हूं, जैसे ये x है ये y है, मैंने क्वेश्चन लिख दिया लोकेट फाइव कॉमा, तो अब साइन कन्वेंशन को जब आप फॉलो करोगे, माइनस थ्री का मतलब क्या है? माइनस थ्री का मतलब वैल्यू मैग्नीट्यूड नेगेटिव नहीं है, माइनस थ्री का मतलब है वाई एक्सिस पॉजिटिव ऊपर की तरफ थी, माइनस थ्री मतलब आपको नीचे आना पड़ेगा। अगर इस पॉइंट को लोकेट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा बच्चा पार्टी, सबसे पहले आपको सबसे पहले आप x, पहला कोऑर्डिनेट क्या बताता है, x axis को बताता है, तो सबसे पहले x में पांच चलेंगे, तो सबसे पहले क्या करेंगे, x में पांच चलेंगे, तो x axis के आप अलोंग फाइव मीटर का डिस्प्लेसमेंट ले लिया। फिर क्या लिखा है, माइनस का थ्री, माइनस थ्री मतलब आप नीचे आओगे तो यहां कहीं आपका लोकेशन आ रहा होगा ये थ्री, तो ये इस कोऑर्डिनेट को, इस पॉइंट की location five comma minus three होगी। माइनस क्या बताता है, डायरेक्शन। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो आपको एक और क्वेश्चन दे दिया, एक और क्वेश्चन दे दिया, मान लो आपको क्वेश्चन में और बोल दिया locate minus four comma three, ठीक है। तो यहाँ पे पहला कोऑर्डिनेट निगेटिव है, पहला कोऑर्डिनेट हमेशा क्या रिप्रेजेंट करता है, एक्स कोऑर्डिनेट को, और दूसरा हमेशा क्या रिप्रेजेंट करेगा, वाई कोऑर्डिनेट। तो अगर मैं इसको कोऑर्डिनेट सिस्टम पे लोकेट करने को आ गया तो ये पॉजिटिव एक्सिस है, ये निगेटिव एक्सिस। सबसे पहले माइनस फोर, तो अगर ये पॉजिटिव एक्सिस है तो उसके जस्ट अपोजिट क्या होगी, निगेटिव एक्सिस होगी। तो इसको अगर बच्चा पार्टी में लोकेट करने को आ गया तो सबसे पहले मैं देखूंगा कि भाई x में चार चलना पड़ेगा पहले, माइनस एक्स एक्सिस यहाँ, फिर y में क्या लिखा है थ्री, तो y का पॉजिटिव है इसलिए ऊपर जाओगे तीन, तो ये चार चलोगे, फिर ये तीन चलोगे, तो ये यहाँ पहुंचोगे, ये पॉइंट के कोऑर्डिनेट माइनस फोर कॉमा three होंगे। तो समझ में आ रहा है कि पॉइंट्स की लोकेशन कोऑर्डिनेट देके कैसे लोकेशन का आइडिया या अंदाजा लगाया जा सकता है with the help of coordinate geometry. I hope यहाँ तक आप सभी लोग कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए सर। अब कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का यूज करके हम क्या निकालते हैं, दो पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस निकालते हैं, और इस पार्ट इस चीज को अपन कहते हैं डिस्टेंस फॉर्मूला। ठीक है, तो अब नेक्स्ट चीज पढ़ते हैं बच्चा पार्टी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, that is distance formula. तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है बच्चा पार्टी, समझना बच्चा पार्टी, इसको मैं समझाता हूं, बहुत सिंपल से लैंग्वेज में समझेंगे इसको। मान लीजिए ये कोई कोऑर्डिनेट सिस्टम है, x, y और z। ये कोई पॉइंट है A जिसकी लोकेशन है x one comma y one comma z one, इसके coordinate x one comma y one comma z one. तो ये दूसरा पॉइंट है B जिसकी कोऑर्डिनेट है x two comma y two comma z two. Comfortable है। ये कोऑर्डिनेट A है जिसके कोऑर्डिनेट है x one comma y one comma z one. यहां तक क्लियर है। तो अगर ये x one first location है, सेकंड लोकेशन यहां पे B पे x to है, तो हमें अगर A और B की बीच की डिस्टेंस चाहिए तो इनके बीच की जो डिस्टेंस है बेसिकली अगर आप देखो दोस्त, इनके बीच की जो डिस्टेंस है क्या वो बच्चा पार्टी इस लाइन की लेंथ हो जाएगी। तो इस लाइन की डिस्टेंस लेट से डिस्टेंस d है, तो ये d जो डिस्टेंस है डिस्टेंस फॉर्मूला से कैसे निकालेंगे। A और B के बीच की डिस्टेंस पूछिए तो क्या है बच्चा पार्टी, जो B है इसके कोऑर्डिनेट में से इसके कोऑर्डिनेट माइनस कर दीजिए, जैसे x में से x, y में से y, z में से z coordinate आपको माइनस। तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या कहता है, डिस्टेंस d जो है इन दोनों के बीच के कोऑर्डिनेट थोड़ा और ऊपर रखेंगे, इसके कोऑर्डिनेट क्या थे, x one comma y one comma z one, और इनके बीच की जो डिस्टेंस थी ये d। तो ये डिस्टेंस d का जो फॉर्मूला आता है वो क्या आएगा, रूट ओवर, इसका कोऑर्डिनेट क्या है एक्स टू, यहां कोऑर्डिनेट x क्या है वन, एक्स वन, तो x two minus x one का होल स्क्वायर कर दोगे, प्लस सेकंड कोऑर्डिनेट क्या है वाई टू और यहां क्या है वाई वन, तो y two minus y one कर दोगे, प्लस लास्ट क्या है जेड टू और जेड वन, तो z two minus z one का होल स्क्वायर कर दोगे, तो ये डिस्टेंस आ जाएगी इन दोनों पार्ट के लिए। ये दो पॉइंट दे रखे ए और बी जिनके कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं, तो इनके बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, root over x two minus x one square plus y two minus y one square plus z two minus z one square. कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ज़्यादा समझ में आएगी कोऑर्डिनेट्स ज्योमेट्री की हेल्प लेके कैसे डिस्टेंसेस निकाली जाती है किन्हीं भी दो पॉइंट्स में। तो समझना बच्चा पार्टी, कोई कोऑर्डिनेट्स दे रखे पॉइंट ए के five comma four comma three और कोई पॉइंट दे रखा है बी, इसको ऐसे लिखे, find distance between points A. A के कोऑर्डिनेट दे दिए five comma four comma two and B, B के कोऑर्डिनेट दे दिए five comma minus three comma minus six. ठीक है, अब इन दो पॉइंट के बीच में आपको डिस्टेंस पूछी गई है between points A and B. अब कैसे निकालोगे, तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या कहता है, डिस्टेंस फॉर्मूला क्या कहता है, root over x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। यही होता है डिस्टेंस फॉर्मूला। बस आपको ये कोऑर्डिनेट्स उठा के पुट कर देना है। एक्स टू कितना है फाइव माइनस फाइव का whole square plus y two कितना है माइनस का three, y two minus y one, y one कितना है फोर प्लस जेड टू कितना है minus six minus z one कितना है टू का होल स्क्वायर।
सॉल्व करेंगे, माइनस तीन माइनस फोर कितना हो जाएगा माइनस सेवन, और ये कितना हो जाएगा माइनस एट, तो ये और फाइव माइनस फाइव कितना हो जाएगा जीरो, तो फाइनली ये आ जाएगा zero square plus minus seven का स्क्वायर प्लस माइनस एट का स्क्वायर, यही आ जाएगा। भाई माइनस सेवन का स्क्वायर क्या आएगा, किसी भी निगेटिव टर्म का स्क्वायर पॉजिटिव होता है, तो ये कितना आ जाएगा फोर्टी नाइन, तो सॉल्व करके आ जाएगा root over forty nine plus minus eight का स्क्वायर कितना हो जाएगा sixty four, plus sixty four आ जाएगा। यहाँ से सॉल्व कर लोगे sixty four plus forty nine कर दोगे तो hundred, hundred nine, hundred and thirteen, तो डिस्टेंस जो आ जाएगी सॉल्व करके root over one one three metre आ जाएगी। तो कोऑर्डिनेट ए एंड बी, जो दो पॉइंट दे रखे हैं ए और बी, इनके बीच की जो टोटल डिस्टेंस होगी root over one one three, root over one one three metres की डिस्टेंस होगी। I hope यहां तक आप सभी लोग शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट एक नंबर कंफर्टेबल। एक सवाल और अच्छा कर लेते हैं, क्वेश्चन आगे दे दिया, find distance between points P and Q. P and Q इन दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस आपसे पूछी है। अब कोऑर्डिनेट ऑफ P तुम्हें दे रखे हैं, लेट से two comma minus three comma four, और पॉइंट्स Q के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो आपको दे रखे हैं five comma two comma six. अब यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला लगाते हैं, तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएंगे, डायरेक्टली लगा देते हैं अब की बार, root over x two, x two कितना है फाइव, माइनस एक्स वन कितना है टू, तो फाइव माइनस टू का होल स्क्वायर लिख दोगे। वाई टू कितना है टू माइनस वाई वन कितना है माइनस का थ्री स्क्वायर, जेड टू कितना है सिक्स, जेड वन कितना है फोर, तो सिक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर। कंफर्टेबल है, सॉल्व कर लोगे कितना आ जाएगा, फाइव माइनस टू कितना कर दोगे तीन का स्क्वायर, दो माइनस माइनस तीन, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो दो प्लस तीन कितना हो जाएगा पाँच, प्लस छः माइनस चार कितना हो जाएगा दो। तो यहाँ से डिस्टेंस जो आ जाएगी वो रूट ओवर तीन का स्क्वायर नौ, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और चार का दो का स्क्वायर चार, तो <clears throat> ये पच्चीस twenty five plus nine plus four answer हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव प्लस नाइन कर देंगे कितना आ जाएगा ये thirty four plus four thirty eight. तो यहाँ से सॉल्व करके आपकी जो डिस्टेंस आ गई वो किसके बराबर आ गई, root over thirty eight metre आ गई। कितनी आ गई दोस्त, root over thirty eight metre आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। I hope आप सभी लोग कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे और डिस्टेंस फॉर्मूले का यूज अब आप बहुत ईजिली, बहुत कंफर्टेबली आप सभी लोग कर सकते हैं। यहाँ तक आप सभी लोग शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट एक नंबर कंफर्टेबल है, क्लियर है।